Mumbai यानी मायानगरी के लोग इन दिनों डर के साये में जी रहे हैं। समंदर किनारे सैर सपाटा लोगों के लिए खतरनाक साबित हो रहा है। दरअसल Mumbai के समुद्री तटों पर ब्लू बॉटल जेलीफिश दिखाई पड़ रही है, जिसके डंक से 150 से भी ज़्यादा लोग घायल हो चुके हैं। इन घटनाओं को देखते हुए सरकार ने एडवाइजरी जारी कर दी है। प्रशासन ने शहर के जुहू, अक्सा और गिरगांव चौपाटी के बीचों पर लोगों को ना जाने की हिदायत दी है। बता दें, जेलीफिश के डंक से घंटों तक दर्द और खुजली होती है। यहाँ तक कि इनका डंक समुद्री मछलियों की जान भी ले लेता है। एक्सपर्ट्स के अनुसार हर साल मानसून के वक्त समुद्री किनारों पर जेलीफिश आ जाती हैं। यह उनका रिप्रोडक्शन का समय होता है। इनके संपर्क में आने पर दर्द का अनुभव होता है और जिस बॉडी पार्ट को यह टच करते हैं वह सुन्न हो जाता है। कई केस में इनके टच की वजह से बहरेपन की भी शिकायतें मिली हैं। विशेषज्ञों की सलाह है कि लंबे वक्त तक दर्द रहने पर मेडिकल सहायता मुहैया करानी चाहिए। जुहू बीच स्थित एक दुकानदार ने बताया कि जब यह फिश किसी को चोट पहुंचाती है तो हम उस जगह पर नींबू लगा देते हैं, इससे लोगों को राहत मिलती है। अक्सा, वर्सोवा और गिरगांव बीच से भी ऐसी ही शिकायतें मिल रही हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि जेलीफिश हर साल अगस्त सितंबर में Mumbai के तटों पर दिखाई देती हैं, लेकिन इस बार इनकी संख्या बहुत ज़्यादा है।